हेलो पेरेंट्स, मैं प्रीति यादव स्वागत करती हूँ आप सभी का अपनी एक और नई वीडियो में। आज की वीडियो में मैं आपको बताने जा रही हूँ कि बच्चे जनरली कब से बोलना शुरू कर देते हैं, बच्चे को आप कैसे जल्दी बोलना सिखा सकते हैं और अगर आपके बच्चे ने अभी तक बोलना शुरू नहीं किया है तो उसके लिए आप क्या कर सकते हैं। तो आप हमारी इस वीडियो को पूरा जरूर देखें, वीडियो को कहीं से भी स्किप ना करें। सबसे पहले तो हम ये बात करते हैं कि बच्चे कब से बोलना शुरू कर देते हैं। तो देखिए, जब आपका बेबी पैदा होता है तब से ही आपका बेबी आपसे बात करना शुरू कर देता है, आपसे बोलना शुरू कर देता है। जब वो छोटा होता है, उसे भूख लगती है या फिर उसने टॉयलेट कर ली होती है, उसे कोई भी और प्रॉब्लम होती है, तब भी आपका बेबी आपसे बात करता है, आपको बताता है। हालांकि उसके बात करने का जो तरीका होता है वो अलग होता है। जब भी उसे कोई प्रॉब्लम होती है, उसे भूख लगी होती है, तो वो रोकर उसे एक्सप्रेस करता है, वो रोकर बताता है कि मुझे कुछ प्रॉब्लम है। और जब बच्चे का जन्म होता है, उसके तीन महीने के बाद से ही आपका बेबी आवाज़ों को पहचानने लगता है। जब आप उसे बुलाते हैं तो आपकी आवाज़ को वो पहचानता है, वो आपकी तरफ सर करके आपकी तरफ देखने लगता है। तीन से चार महीने के होने पर वो तुतलाने लगता है, हंसने लगता है, हंसकर आपकी बातों का जवाब देने लगता है। जब आपका बेबी नौ से बारह महीने का हो जाता है तब वो बाय बाय करना सीख जाता है, किसी बात को मना करना सीख जाता है। और जब आपका बेबी एक साल का होता है उस टाइम तक आपका बेबी दादा, पापा, बुआ, मामा ऐसे वर्ड सीख जाता है। अब हम बात करते हैं कि आप अपने बेबी को बोलना कैसे सिखाएं, क्या करें जिससे आपका बेबी जल्दी बोलना शुरू कर दे। तो आप अपने बेबी के साथ ज़्यादा से ज़्यादा टाइम स्पेंड करें, आप अपने बेबी के साथ ज़्यादा से ज़्यादा बात करें। जब भी आप अपने बेबी से कोई बात कर रहे हैं तो कुछ भी बताने के लिए थोड़ी देर का वेट करें, जिससे कि आपका बेबी उस बात पर रिएक्ट कर सके। इसके अलावा बच्चे के साथ गेम्स खेलें, बॉल्स खेलें, ब्लॉक खेलें, उसे आप जो भी चीज़ें दिखा रहे हैं हर चीज़ का आप उसे नाम बताएं, जैसे कि ये एप्पल है, बनाना है, पटैटो है। धीरे-धीरे आपका बेबी इन सभी चीज़ों से बोलना शुरू करेगा। घर में आप जो भी सब्जी बना रहे हैं आप उससे बात करें, उसे बताएं कि आज हमारे घर में दाल बनी है, पनीर बना है, आलू बना है, जो भी बना है आप अपने बच्चे को बताइए, अपने बच्चे से बात कीजिए, उसके साथ टाइम स्पेंड कीजिए, उसे स्टोरी सुनाइए। इसके अलावा जब आपका बेबी बहुत छोटा होता है, बच्चे के साथ छोटे उम्र से ही आप बातें करना शुरू कर दें। उसे आप हर चीज़ के बारे में बताएं जो भी आप कर रहे हैं, चाहे आपका बच्चा समझे चाहे ना समझे। कई पेरेंट्स को लगता है कि अभी तो इसको समझ में ही नहीं आएगा, तो भी आपको ऐसा नहीं करना है, आपको उससे बात करनी है। आप नहाने जा रहे हैं तो आप उसको बता कर जाएं, खाने में क्या बना है वो बताएं, कपड़े कौन से पहनने हैं वो आप उससे पूछें, उसके लिए आप चॉइसेस रख दें, एटलीस्ट वो हाथ रखकर तो रिएक्ट कर ही सकता है।
जब भी आपका बेबी अपने मुंह से नए वर्ड्स को निकाल रहा है तो आप खुश हो जाइए, आप उसके लिए क्लैप कीजिए, आप अपने बच्चे को मोटिवेशन दीजिए। और जब वो बोलना शुरू करता है और अगर आपके घर में बच्चे और भी हैं, छोटे बच्चे, तब तो आपका बेबी बहुत ही जल्दी बात करना सीख लेगा। नेक्स्ट पॉइंट कि अगर आपके बेबी ने अभी तक बोलना शुरू नहीं किया है तो आप उसके लिए क्या करें। तो सबसे पहले तो अगर आपका बेबी देरी से बोलना सीखा है तो आप अपने बच्चे को कुछ भी सिखाते वक्त, कुछ भी समझाते वक्त कभी भी दूसरे बच्चे का एग्जाम्पल ना लें। जो भी वो कोशिश कर रहा है, कुछ भी नया बात करने की कोशिश कर रहा है तो उसे मोटिवेट करें। आप अपने बच्चों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा टाइम स्पेंड करें, आप उससे ज़्यादा से ज़्यादा बातें करें, जिससे वो आपको देखकर चीज़ों को सीखेगा। कई बार पेरेंट्स अपनी लाइफ में ही इतना बिजी रहते हैं, जैसे कि आजकल वर्किंग वुमेन होती हैं, उन पे ज़्यादा टाइम नहीं होता, तो वो अपने बच्चे पर भी ज़्यादा ध्यान नहीं दे पाती। तो आपको अपने बेबी से बात करनी पड़ेगी या फिर आपको आपके बेबी के लिए ऐसा माहौल तैयार करना पड़ेगा कि वो दूसरे लोगों के साथ इंटरेक्शन कर सके, ताकि उसे बोलने का मौका मिले। जब आपका बेबी रात में सो रहा है तो रात को सोते वक्त उसे कहानियाँ सुनाएं। बच्चे को जानवर अगर आप कोई भी दिखा रहे हो, कोई भी टॉयज़ दिखा रहे हो तो उसका नाम बताएं, उसकी आवाज़ें निकालें, उसके एक्सप्रेशन करें। इससे आपके बेबी के अंदर कम्युनिकेशन स्किल डेवलप होगी। इसके अलावा अगर आपका बेबी डेढ़ साल का हो गया है और उसने एक भी शब्द नहीं बोला है, या फिर दो साल की दो साल तक वो दो अक्षर वाले शब्द भी नहीं बोल पा रहा है, या फिर उसने अपना पहला अक्षर दोनों नौ महीने से लेके अठारह महीने के बीच में बोला था, उसके बाद आपका बेबी आगे नहीं बोल रहा है, तो फिर आपके लिए चिंता का विषय हो सकता है और आपको इसके लिए किसी भी स्पेशलिस्ट से संपर्क करना चाहिए, आपको अपने बेबी को उसे दिखाना चाहिए। I hope कि इस वीडियो से आपको पता चला होगा कि आपका बेबी कब बोलना शुरू करता है, अगर उसने बोलना शुरू नहीं किया है तो आप उसके लिए क्या कर सकती हैं। अब आप ये सारी चीज़ें अपने बेबी के साथ भी फॉलो करें, अपनी बेबी के साथ ज़्यादा से ज़्यादा टाइम स्पेंड करें। और अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। हमारी और भी वीडियोस देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि आपको हमारी अपकमिंग वीडियोस की अपडेट मिलती रहे। इसके अलावा अगर आपके पास कोई भी सवाल है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकती हैं, हम आपके सभी सवालों का जवाब देने की पूरी कोशिश करेंगे। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then enjoy your parenthood.